हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं easy trip planner limited share की, क्योंकि इससे संबंधित बहुत बड़े बड़े अपडेट निकल के आए हैं। उसी के बारे में हम इस वीडियो में देखने वाले हैं और जानने की कोशिश करने वाले हैं कि वो जो अपडेट निकल के आए हैं वो क्या हैं और इसका इस शेयर पे क्या प्रभाव पड़ने वाला है। साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी देखने वाले हैं कि ये जो शेयर है उसका टारगेट क्या बताया जा रहा है, इसका सपोर्ट क्या निकल के आ रहा है और साथ ही साथ इसका जो रेसिस्टेंट जो बन रहा है वो कहाँ पे बन रहा है, ये भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं और एक एक चीज़ को हम डिटेल से देखने वाले हैं। अब हम अगर बात करें कि इसमें कौन-कौन से अपडेट निकल के आए हैं, तो इसमें जो सबसे पहला अपडेट निकल के आया है उसको जो ट्रेडिंग है वो क्लोज होती हुई नज़र आएगी। साथ ही साथ इन इसने एक कंपनी में एक रणनीतिक हिस्सेदारी भी बनाई है, तो हम ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि किस कंपनी में रणनीतिक हिस्सेदारी बनाई है, कितनी बनाई है और जिस कंपनी में रणनीतिक हिस्सेदारी इन्होंने खरीदी है उसमें इन यो कंपनी आखिर करती क्या है। इसके अलावा जो भी रेसिस्टेंस सपोर्ट और निकल के सामने आएगा उसके बारे में भी डिटेल से चर्चा हम करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, तो इसमें आप देख रहे हैं कि जब मार्केट दिसंबर 29 को जब ओपन चल रहा था तो उस समय ये लगभग चार परसेंट की तेज़ी के दिखाते हुए चालीस रुपये पैंतीस पैसे पे बंद होता हुआ नजर आया था और इसमें अच्छी खासी ट्रेडिंग भी हुई थी। वहीं अगर हम बात करें पाँच दिन की चार्ट पैटर्न की, तो इस शेयर ने लगभग चार परसेंट का, जबकि एक महीने में साढ़े पाँच परसेंट का, वहीं अगर छः महीने की बात करें तो माइनस में zero point three seven percent का रिटर्न निकाल के इस कंपनी ने दिया है, जबकि एयरटेल डेट की बात करें तो माइनस चौबीस। वहीं अगर हम बात करें एक साल की, तो इस शेयर ने लगभग पच्चीस परसेंट का निगेटिव में रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की, तो इसने लगभग 22 से 23 परसेंट का रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डरों को दिया है। और ये जो आप गिरावट देख रहे हैं ये उस समय का गिरावट है जब इस कंपनी ने बोनस शेयर के साथ साथ स्प्लिट भी दिया था और ये जो कंपनी लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ से घट के लगभग पचहत्तर रुपये के आसपास आई थी और उसके बाद हालांकि इसमें लगातार गिरावट देखी गई और ये फिलहाल चालीस रुपये के आसपास ट्रेड करती हुई नजर आई है। लेकिन जिस तरह इस कंपनी में लगातार डेवलपमेंट हो रहे हैं और लगातार इस कंपनी में अच्छे खासे न्यूज निकल के आ रही हैं, हालांकि ये कंपनी साइड वे में ही ट्रेड करती हुई नजर आई है, लेकिन आगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि इस कंपनी ने जैसे जैसे अपना ग्रोथ करना शुरू कर दिया है उसके हिसाब से ये कंपनी और अच्छा खासा रिटर्न निकाल के आने वाले भविष्य में देने वाली है। अब हम अगर बात करें अनाउंसमेंट की, यानी जो न्यूज़ निकल के आई है उनकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक न्यूज़ जो निकल के आई है 28 तारीख को न्यूज़ निकल के आई है और ये जो न्यूज़ निकल के आई है फंड रेजिंग से संबंधित न्यूज़ निकल के आई है और इसमें ये बताया गया है कि एक जनवरी में के फर्स्ट वीक में ही मीटिंग होने वाली है। उस किस डेट पे ये मीटिंग होने वाली है जिसे अभी हम देखेंगे, उसी में ये फंड रेजिंग से संबंधित चीज़ों पर चर्चा होने वाला है। और अगर हम बात करें दूसरे न्यूज़ की, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक मीडिया रिलीज के माध्यम से ये बताया गया था कि एक एक्विजिशन इसमें किया है, उसके बारे में भी अभी हम देखने वाले हैं। और जो तीसरी न्यूज़ निकल के आई है वो ये कि इसका जो क्लोजर ऑफ ट्रेडिंग विंडो है, तो कब से ये अपना ट्रेडिंग विंडो जो है बंद कर रहे हैं, क्योंकि ये जो ट्रेडिंग विंडो बंद होता है इसका मतलब यही है कि इसका जो रिजल्ट है जो क्वार्टर का वो आने वाला है, अर्थात क्यू थ्री का रिजल्ट इसका आने वाला है। और उसके जैसे ही ये रिजल्ट आने की घोषणा होती है तो उसके बाद जो है सारे के सारे जो कर्मचारी हैं, कंपनी के एम्प्लॉइज हैं, प्रमोटर हैं, नॉन प्रमोटर हैं, उनकी ट्रेडिंग रोक दी जाती है। और इसी संदर्भ में ये नोटिफिकेशन भी निकल के सामने आया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो 28 तारीख का जो नोटिफिकेशन निकल के आया है उसमें ये बता रहे हैं कि ये जो एक बोर्ड मीटिंग करने वाले हैं 2 जनवरी 2024 को ग्यारह बज के ग्यारह बजे। और चूँकि आप जानते हैं कि 2 जनवरी को मार्केट ओपन है और मार्केट जब ओपन है उसी समय ये मीटिंग होती हुई नजर आएगी। और इस मीटिंग में फैसला ये होने वाला है कि ये जो फंड रेजिंग करने वाले हैं उस पर डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो फंड रेजिंग करने वाले हैं वो प्रेफरेंशियल जो इशुएंस होता है इक्विटी शेयर का या एंड शेयर वारंट का, उसके आधार पर ये फंड रेजिंग करने वाले हैं। अब ये जो कितने का फंड रेजिंग करने वाले हैं ये तो 2 जनवरी को ही सामने निकल के आएगा और जैसे ही न्यूज़ निकल के आएगी हम भी आपको वीडियो बना के ज़रूर अपडेट करते हुए नजर आएंगे कि इन्होंने कितनी फंड रेजिंग के लिए प्लानिंग शुरू कर दी है। अब हम अगर बात करें दूसरे न्यूज़ की, तो जो दूसरा न्यूज़ निकल के आया है वो 22 दिसंबर को निकल के आया है और ये मीडिया रिलीज के माध्यम से ये इन्होंने बताया है कि Easemytrip जो expand portfolio with strategic investment in Eco Hotel and Resorts Limited, अर्थात इको होटल्स में इन्होंने एक रणनीतिक जो है भागीदारी सुनिश्चित करी है अपना और अच्छा खासा इन्वेस्ट करते हुए नजर आए हैं, तो जिसके बारे में इन्होंने अपडेट निकाल के दिया है, जिसका अर्थात कहने का मतलब ये है कि ये होटल में अपनी हिस्सेदारी खरीदते हुए नजर आए हैं और कितनी इन्होंने हिस्सेदारी खरीदी है उसके बारे में ये आगे डिटेल से बताते हुए यहाँ बता रहे हैं कि easemytrip dot com के थ्रू यहाँ से लगभग तेरह परसेंट ये इको होटल्स में अपनी हिस्सेदारी खरीदते हुए नजर आए हैं। और अगर हम बात करें इको होटल्स की, साथ ही साथ एक चीज़ और आपको बता दूं कि जिस तरीके से जो जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली होटल्स का डिमांड बढ़ रहा है, जिस तरीके से इन सब चीज़ों के टूरिस्ट प्लेसों पे इनका डिमांड बढ़ रहा है। आने वाले समय में ऐसे ही होटल्स की डिमांड होनी लाजमी है और इसमें इस इजी ट्रिप प्लानर का एक तरीके से एंट्री लेना है इस शेयर को और ग्रोथ करने के लिए अग्रसर हो करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम अगर बात करें अगले अपडेट की, तो ये जो अपडेट निकल के आया है 21 दिसंबर को निकल के आया है और इसमें ये बता रहे हैं कि 1 जनवरी 2024 से ये फ़िलहाल अपना जो ट्रेडिंग है वो बंद करते हुए नजर आएंगे। और इसमें जो ट्रेडिंग इसलिए बंद कर रहे हैं क्योंकि क्यू थ्री का जो रिजल्ट आने वाला है और जब ये रिजल्ट आ जाएगा क्यू थ्री का, उसके 48 घंटे बाद ही ये जो है ट्रेडिंग विंडो खुलता हुआ नजर आएगा प्रमोटर और नॉन प्रमोटर के साथ साथ जो एम्प्लॉइज हैं उनके लिए। अब हम अगर बात करें इसके रेसिस्टेंट और सपोर्ट की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो सबसे बड़ा रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है वो इकतालीस रुपये छत्तीस पैसे का रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है और वर्तमान में फ़िलहाल ये चालीस रुपये के आसपास ट्रेड करती हुई नज़र आ रही है। इसलिए जो इकतालीस रुपये का रेसिस्टेंट अगर तोड़ती है तो ये तैंतालीस से चौवालीस रुपये की तरफ अग्रसर होती हुई नजर आएगी। वहीं अगर सपोर्ट की बात करें तो इसका जो सबसे बड़ा सपोर्ट निकल के आ रहा है वो उनतालीस रुपये चौंतीस पैसे का सपोर्ट निकल के आ रहा है और इसमें जब भी गिरावट होती है तो ये उनतालीस रुपये चौंतीस पैसे का ये सपोर्ट लेती हुई नजर आती है, लेकिन इकतालीस रुपये क्रॉस फिलहाल अभी करती हुई नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन जैसे ही इकतालीस रुपये ये छत्तीस पैसे का रेजिस्टेंट क्रॉस करती हुई नजर आएगी, आप देखेंगे कि ये अच्छा खासा मूव दिखाते हुए नजर आएगी। और ऐसे ही लगातार अगर डेवलपमेंट होते रहे और ऐसे ही ये कंपनी आगे बढ़ती रही तो जल्द ही आप पचास रुपये का जो टारगेट दिया जा रहा है उसे भी टच करते हुए नजर ये कंपनी आ सकती है। अब हम अगर बात करें इस हफ्ते टारगेट का, तो जब सबसे बड़ा टारगेट दिखाई दे रहा है वो पैंतालीस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास दिखाई दे रहा है और फिलहाल ये चालीस रुपये अड़तीस पैसे का जो टारगेट है वो अचीव करते हुए नजर आई है। और इस हफ्ते ये पैंतालीस रुपये पंद्रह पैसे का जो टारगेट है उसके तरफ ही अग्रसर होती हुई नज़र आ सकती है। इसलिए इसमें एक चीज़ आपको कहना चाहेंगे कि ये जो शेयर है फिलहाल ये तो मार्केट कैप के हिसाब से स्मॉल कैप और मिड कैप से कंपनी है और इसमें हालांकि कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए और साथ ही साथ इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट करिए उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हुए कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए, क्योंकि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया जा रहा है, आपको जानकारी देने के लिए बनाया जा रहा है। वहीं अगर हम बात करें इसके डाउन टारगेट की, तो इसका जो डाउन टारगेट दिया जा रहा है छत्तीस रुपये बासठ पैसे का, अर्थात इसमें किसी कारणवश गिरावट आती है तो जो इसे पहला जो टारगेट अचीव करना है अर्थात सपोर्ट प्राप्त करना है तो वो छत्तीस रुपये बासठ पैसे पे ये टारगेट हिट करता हुआ नज़र आ सकता है। लेकिन जिस तरीके से इसमें डेवलपमेंट पे डेवलपमेंट हो रहे हैं, नीचे जाने की संभावना इसमें तो कम ही दिखाई दे रही है, लेकिन अगर पैंतालीस रुपये का जो टारगेट दिखाई दे रहा है, हो सकता है इस हफ्ते ये अचीव करते हुए भी नज़र आ सकती है। तो इस शेयर पे आप ध्यान बनाए रखिए, इसको अपने वॉच लिस्ट में शामिल करके इसे।
थोड़ा ध्यान से देखते रहिए। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो के जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।